19 नवंबर सुनते ही हर हिंदुस्तानी के दिल में बवासीर सा हो जाता, मेरा मतलब है दर्द बढ़ जाता है, क्योंकि ये वो तारीख थी जिस दिन ऑस्ट्रेलिया ने बजाकर जीत की बीन तोड़ दिया था इंडिया का तीन का ड्रीम। और आज भी हम इंडियन फैंस ना उबर नहीं पाए हैं ऑनेस्टली। मतलब मैं cricket फॉलो कर रहा हूं, ऐसी बात नहीं है, एंड I am sure मेरी तरह आप भी जो इंडियन cricket टीम के सपोर्टर्स हैं मैच फॉलो कर रहे होंगे। लेकिन सच बताओ बॉस, मन करता है देखने का। मतलब मैं बाहर चाय की टपरी पे खड़ा होकर लोगों से बात कर रहा होता हूं और उनसे पूछता हूं भाई मैच का क्या स्कोर है, तो वो मुझसे पूछते हैं कि भाई तू ही बता दे, तू तो cricket कवर करता है, जिसके लिए फिर मैं गूगल करता हूं और उन्हें बता देता हूं और कभी-कभी मैच देख भी लेता हूं। लेकिन जब जब मैच खोलता हूं, मां कसम सिर्फ 19 नवंबर को नरेंद्र मोदी स्टेडियम का वो नजारा आंखों के सामने आ जाता है जब पैट कमिंस एकदम बत्तीसी दिखाते हुए डेढ़ लाख हिंदुस्तानियों के बीच में से एक कतई World Cup उठा के भगते हुए वापस एयरपोर्ट चले गए थे और फिर मुंह उठा के चले आए आईपीएल के ऑक्शन में और 25 करोड़ 20 करोड़ की बोली लगाकर मिचेल स्टार्क और पैट कमिंस बिक गए। वाह। एनीवे, बात यहां पे आईपीएल की नहीं हो रही है, बात यहां पे ऑक्शन की भी नहीं हो रही है। इनफैक्ट मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स डिजर्व नहीं करते, मैं बस इतना कह रहा हूं कि वो जो 19 नवंबर की जो दुर्घटना थी ना, उसका गम अभी भी यहां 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 फील होता है। वो दर्द अभी भी यहां पे बना हुआ है, मतलब एक जलन सी होती है। और इसी जलन पे बरनौल लगाने की कोशिश की है हेड Coach Rahul Dravid ने, जिन्होंने finally ICC men's cricket world cup 2023 के फाइनल में मिली शिकस्त पर अपनी चुप्पी तोड़ दी है। राहुल द्रविड़ ने कहा कि आपके पास निराशा में डूबे रहने के लिए वक्त नहीं होता, आपको उससे उबरकर आगे बढ़ना होता है और हमारे खिलाड़ियों ने ऐसा बहुत अच्छी तरह से किया है। हम निराश थे लेकिन अब हम उससे आगे बढ़ चुके हैं। मुझे लगता है कि हमारी वनडे टीम ने वास्तव में अच्छा प्रदर्शन करके सीरीज जीता। द्रविड़ ने कहा कि साउथ अफ्रीका के विकेट इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया की तुलना में थोड़े भिन्न चुनौती पेश करते हैं। आंकड़ों के लिहाज से देखें तो यहां खेलना आसान नहीं होता है, लेकिन हमने यहां अच्छा प्रदर्शन भी किया है। ऐसा नहीं है कि यहां खेलना असंभव है, लेकिन अन्य देशों की तुलना में यहां उछाल असमान होता है। आपको यहां इंग्लैंड की तरह अधिक स्विंग या ऑस्ट्रेलिया की तरह पर्याप्त गति और उछाल नहीं मिलती है। लास्ट टाइम 2010 में हम ऑलमोस्ट पहुंच गए थे, लेकिन एक एक से वो सीरीज ड्रॉ हो गई थी under the captain cool Mahendra Singh Dhoni. और इस बार rohit sharma के ऊपर प्रेशर तो होगा ही, एंड साथ ही प्रेशर होगा virat kohli पे और बाकी लड़कों पे। So all the best Rohit Hitman Sharma and all the best Virat Kohli and the rest of the team. भाई जाओ जीतो, ये सीरीज अपने नाम करो। ये जो एक, अ, दुखदाई रिकॉर्ड बन गया है इसको तोड़ो और फाइनली साउथ अफ्रीका को धूल चटाओ साउथ अफ्रीका में। और बाय द वे, मैं अभी आजकल गली गली जाके वॉक्स पॉप भी कर रहा हूं, तो वो देख रहे हो कि नहीं, बड़े मजेदार मजेदार लोग मिल रहे हैं, तो उन वीडियोस को भी देखना एंड UNCUT के बाकी वीडियोस को भी देखना, क्योंकि काफी क्रेजी लोग अब टीम में आ गए हैं और कतई क्रेजी काम हो रहा है यहाँ पे। सो, ये सब चीजों पे टैब रखने के लिए प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। And until the time we meet again, I am Badshah and this is Uncut.